आज हम हंसन माला चैप्टर शुरू करेंगे और आज इसकी ठेवरी डिसकस होगी और कुछ एक्जाम्पल भी देखेंगे सबसे पहले हम अलन की परवासा समझते हैं फुलन क्या है और फिर इसके बाद इसकी प्रकार और एक्जाम्पल में आगे बढ़ें अलन को आप एक तरीके से मसीन कह सकते हैं अपरेटर कर सकते हैं जिसमें हम इन्पुट देते हैं और हमें यहां पर आउपट मिलते हैं और इन्पुट जो होने चाहिए वो वैलेड इन्पुट होना चाहिए तो जो इन्पुट वैलेड होती है एक्स कुलते होना है और यह आपका होता है डोमेंड और जो आउपट म जा सकता है और यह बना है जो लेकिन यहां को कोई element नहीं चूटना चाहिए अजर यहां कोई चूटा है जो पर यह relation कहलाएगा भी इसकी बाद बाद में होगी जो यहां चूट सकता है यहां नहीं चूट सकता है यह दोनों जो दिखाए गए है यह relation है और relation ही एक खास केसे function बनता है जो function होता है वो हमेशा उप समुच्चे होता है रिलेशन पर और इसकी कुछ खास कंडिशन भी ही तो चलिए कुछ फंक्शन यहाँ देखते हैं खास जैसे यहाँ पर एक मैपिंग दिखाई गए एलिमेंट यहाँ पर हैं आपके A, B, C, D, A, B, C, D, यह A के हैं और यह B के हैं P की हुगा है तो देखें A related है से B related Q से हैं और C पर वेस की value Q है तो यह जो value यहाँ पर लिखी हैं यह होंगी range और यह जो element यहाँ पर लिखें हैं यह होंगी domain और यह जो पूरा होता है यह co domain होता B यानि जो range है वो हमेशा co domain के अंदर ही कुछ न कुछ होगा है यानि उपसमच्च्च होता है और जब यह दौन एकवल हो जाते हैं तो एक खास function बनताज इसे आच्छा तक कहते हैं उसकी बाद अभी बाद महोगी यह function दिखाए गया यहां पर तो यह वाला जो है function नहीं होगा क्योंकि ए पर दो वैलू मिली है यह पर देखें यहां पर पी वैलू ही दिखाए गई है और ए पर वैलू क्यू भी दिखाए गई है तो ऐसा नहीं हो सकता है एक input पर एक ही unique output मिलना चाहिए, तो यह relation भर होगा function नहीं होगा, यह जो input value है, एक input पर y जो मिलना चाहिए हमें output, वो unique होना चाहिए, एक ही मिलना चाहिए output, एक से जादा अगर मिलना है तो वो function नहीं होगा, output होना चाहिए, अगर एक x पर y के x से अधिक मान मिलना है, तो इ ग्राफ से भी इसको देख लेते ही, ग्राफ में इस तरह याद रखना है कि कोई भी ग्राफ है, जो से एक परागोला लिया, वाइस के समान तर कोई भी रिखा फिचने पर फंक्शन को, रिलेशन को एक से अधिक जगे कट नहीं करना चाहिए, यहां पर दो जगे कट कर रहे ह तो यह फलन नहीं होगा, यह सिर्फ रिलेशन होगा, यह भी आपकर रिलेशन होगा, यह भी आपकर रिलेशन होगा, यह भी छूट दिया है, तो यह फंक्शन को भी नहीं होगा, यह सिर्फ कहराएगा आपका रिलेशन, क्योंकि दोमेन का प्रतियक अभी आप को डोमेन से अगर कोई भी डोमेन में छूट गया तो फंक्शन नहीं होगा, रिलेस्ट होगा रिलेस्ट गया. यह आपका function हो जाएगा. यह पर एभी सी में कोई नहीं छूटा, यह यह पर छूट सकता है, यह छूटने का मतलब है कि यह रेंग उपोर डोमेन इक्वल नहीं है, यहां पर इसकों कहेंगे, यह अन्ताच यह भी बलन है, और बाकि यह फंक्शन रिप्रिजेंट करेगा, क्योंकि यहां कोई नहीं छूटा है, और पिर टेक एक एक्स पर यूनिक आउट्पुट मिला है चलिए अब डोमेन की बात करते हैं, फुलन की डोमेन की इस तरह निकालना है, और कुछ उदार लेते हैं इसमें, तो इसमें पाइंड करने के उस तरीके हैं यहां जो आपको ध्यान देना है, सबसे पहले तो यह देखना है, डोमेन की डेफिनिसम क्या है, कि आल इंपुट वैल्वी ओफ एक्स, यानि एक्स के हुए सभी वास्त्रिक मान जहां फलन परवासित हो, यानि आनन्त वगेरा ना है, परवासित हो, डोमेन के लाते हैं, अब देखी चराव, इस रूप का कोई फंक्सन दिया हो, एक बटे एक्स्प्रिसन, यह पोज भी हो, पॉलिनोमियल हो सकता है, कोई फलन हो सकता है, तो इस तरह का कोई फंक्सन है, तो उसकी डोमेन निकालन इसकी डोमेन होगी, अब आर मैसे हमें दो हटाना पड़ेगा, तो इसकी डोमेन होगी, आर मैसे हमें दो हटाना पड़ेगा, तो इसकी डोमेन होगी, आर मैसे हमें दो हटाना पड़ेगा, तो इसकी डोमेन होगी, आर मैसे हमें दो हटाना पड़ेगा, तो इसकी डोमेन हो जाएगी r minus plus minus 2, इसमें दो value छो देंगी, तो इस तर अगर कोई भी domain हो, एक बटे हो, बटे में कोई ही बंजब हो, तो इस बंजब को 0 नहीं होना चाहिए, यह हमें देखना होगा, क्योंकि 0, y input हमें देखने हैं, कौन-कौन valid है, इसी तर अगर root के अंदर दिया है, जैसे मे जो भी यहां बंजब दिया है, यह आपका positive होना चाहिए, root के अंदर positive चीज़ ही defined है, real में, और 0 भी defined हो जाता है, तो इस तरह दिया हो, तो x equation को greater than equal to 0 करा देते हैं, वहां से जो भी x आएगा, वह domain होगी, इसकी domain होगी, x belongs to 2, यह इसी को हम पैसकते है, x belongs to 2 to infinity, 2 से जाता है, real number है, और 2 पे close आएगा, इसी तरह यहां पर यह 0 होना चाहिए, तो इसके factor हो जाएगे, x plus 2, x minus 2 greater than equal to 0, अब इसके critical point दो आएगे, minus 2 और plus 2, और यहां से यह वेविकर method से plus, minus, plus, तो plus वाला region एक यह है, और एक region यह है, तो इसकी final domain हो जाएगी, minus infinity to minus 2, union 2 to infinity, तो यह द्यान देना है, यह root वाला हो गया, अब तीसरा है, log x रूप का कोई फंक्शन हो, इनको फिर हम अपने, इसी है साप्शन को जनलाइच किया जाएगा, log x base a दिया हो function, fx की value हो, log x base a, तो सब से पहले तो positive चीज का log लिया जाता है, यह condition लगाएगे, x positive होना और यह 1 नहीं होना चाहिए, तो log में तीन चीज देखनी है, जैसे मैं इसमें भी एक example लिया हो, तीसरे में, fx equal to log x minus 2, और base मान लिजे मैंने लिया, अभी मैं e ही ले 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 तांग base, इसकी domain देखनी है, तो सबसे पहले तो base यहाँ पर क्या दिया है, e, तो e का मान e हो जा जब भी होता है, जो यह दो condition आपकी fulfill हो गई है, अब आपकी एक ही कुछ है, क्योंकि e का मान e जब हो जाएगा, तो हम e positive है की नहीं, और e 1 हो रहा की नहीं, यह तो यह से दिर जाएगा, तो बस अब एक चीज भर देखनी है, कि x minus 2 क्या होना चाहिए, greater than 0, यानि x greater than 2, यह इसकी domain हो जाएगी, इसी तरहे कई function दिये हूँ, fx, zx और उनकी अलग-अलग domain के लिए हम यह तब find करेंगे, जब है, दो फलन का योग हो या अंतर, fx plus minus zx, जैसे मैं को दान्ड हो यहाँ, अब आप से domain कूछी जाए कि fx equal to x minus 2 plus log x, इसकी domain बताईए, तो आप दो फंसन या प्लस में हैं, तो ऐसे के इसमें, प्लस में हो या माइनस में हो, तो हम दोनों की अलग-अलग domain निकालते हैं, fx की अलग और gx की अलग, उसी हिसापस जैसे होना चाहिए, फिर दोनों का हम ले ले लेते हैं, common part, दोनों का intersection, final जो overall final जो common x होंगे, वो पूरे function की domain के ला लोती हैं, आपकी, जो हम अभीबाद कर रहे थे, x के मान, सीधा-सीधा हम थो को देखें, x के मान का मतलब x की वो मान जो हम input में दे सकते हैं, x के सभी मान, domain है, और range होती है, y के सभी मान, सीधा-सीधा-सीधा, y के मान सभी आउटपुट वैलू का क्रेक्षन होता है रेंज का मतलब है सभी वाई के मान या आउटपुट वैलू जितने भी मिल लाई है उन सभी का कलेक्षन करके लिखना वही रेंज होगी तो अबज़र्ब करना होगा आपको function के साब से इसका कोई definite एकदम रोल नहीं है कि आप निकाल लें फ्लन टू फ्लन वेरी करेगा रेंज के लिए तो रेंज में काभी सारी चीज़े हैं तो क्विश्चन के सुरू हो वहाँ पर देखेंगे इविड और और फंक्शन होता है सम्फलन और बिसम्फलन इसकी कंडिशन है तो उसी रियाद रखना है आपके इविन फंक्शन है कंडिशन यह है और यह और की यह पीं होता है तो टू होता है सम्फलन और x की जगह पर माइनस x रखने पर माइनस बाहर आ जाए यानि यह हो जाए तो बिसम्फलन वागर इन दौनों में से कुछ नहीं है तो कुछ नहीं होगा ज़रूरी नहीं है कि हर फलन एवन और ओड हो ही अजह पर में दéo जबता है आपको यह इवन कुछ फलन ऐसे हैं जो न से के सब्सक्राइब होता है उने या श्मी आइकस के वाब दैसे मोतलब यह five demon होता है आप इसी तरह f x equal to mod x है, यह भी symmetric होता है y x s के अबाउट, symmetric का मतलब y x के बाएं अदाएं कि एक सा graph होगा, तो इससे भी हमें कभी questions फाइदा मिलेगी, जो odd function है वो opposite quadrant में symmetric होता है, opposite quadrant का मतलब पहले तीसरे में और दूसरे चौथे में, या origin के about भी कह सकते हैं, odd function is symmetric about, origin, या opposite quadrant भी कह सकते हैं, opposite quadrant में symmetric होता है, even odd बस इसी तरह check करेंगे, अब फाल उनकी definition है, one one, many one, इनको भी अभी explain कर देते हैं, उसके पहले हम कुछ functions के बारे में छोड़ा सा देखते हैं, और उनके graph के बारे में भी देखते हैं, one one and many one function, तो जैसा की नाम से आप फलन की प्रकार हम पढ़ना है, फलन कितने प्रकार का होता है, one one को हम इन्जेक्टिब भी गोलते हैं, और mathematically इस तरह चेक करते हैं, या हम ऐसे भी क्या सकते हैं, कि जो भी फलन है, उसमें हम एक बार x2 रखेंगे, एक बार x1 रखेंगे, या हम इन्जेक्टिब भी गोलते हैं, यानि इसकी जो इमेज हैं, वो सभी इमेज डिफरेंट होना चाहिए, अगर कोई भी इमेज रिपीट हो रही है, तो फिर वो एक एक का एक से ही रिलेशन होना चाहिए, दो से नहीं, तो हम सीधा कह सकते हैं कि f1 रख 2 करने से x1 रख 2 और x2 और graph से भी इसे देख सकते हैं, graph से इस तरह देखना है, उसको हम बोलते हैं horizontal line test, तो एक horizontal line खीचते हैं, अगर ग्राफ ग्राफ को at most एक ही पॉइंट को cut कर रही है, तो function 1-1 होगा, अदरवाज नहीं, जैसे मैं fx equal to x2, तो इसका graph ऐसे होता है, अब इसमें y-axis के बाफ line कीचेंगे, तो एक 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 परतर line कीचेंगे, तो देखिए, दो जगहें cut कर रही है, यतो यह 1-1 नहीं होगा, और फलन नहीं एक fx equal to x, y equal to x टेखा, मुली नहीं जैसे जाती ही, तो यह एक जगहें cut कर जाएगा, तो यह आपका 1-1 है, और जिदने भी फलन, मैं इसमें एक point और ब पूरे domain में लगातार बर्दमान है, या लगातार हरासमान है, तो भी वए 1-1 होता है, तो इसको हम ऐसे संदेंगे कि यदि fx कोई फलन है, fx फलन का हम f' x निकालें, और f' x पूरे domain में या तो greater than 0 हो, या पूरे domain में less than 0 हो, पूरे domain में जहां भी defined, तो आपका 1-1 हो या लगातार बर्दमान है, लोग x, तो एक ही जगे कट करेगी लाइन, ये सब 1-1 function है, अगर बर्दमान रासमान दोनों है, तो भी 1-1 नहीं भाएगा, दूसरे प्रकार में हैं इसका on to और into function, तो on to और into ये दौनों एक साथ, one-one और many-one वहां हो गए है, अगर one-one नहीं है, तो many-one होता है, ऐसी तरह है, अगर on to नहीं है, तो फिर into होता है, तो एक एक definition ही आपको याद रखने है, इसकी विल्गोशी रीजी definition है, कि अगर range equal to co-domain है, तो आपको फलन आच्छा तक होगा, otherwise नहीं होगा, तो आपको जब भी on to पूछेगा, तो ये वाला relation जरूर देगा, if such that it to be, ये आप जानते हैं, ये domain होती है, और ये होती है co-domain, ये हमें सा given होगी जब आच्छा तक पूछेगा, और range हमें function से निकाल नहीं तो बस आपको सीदे, सीदे जब भी function दिया जाएगा, तो आपको आप range observe करनी हमें साथ, रेंज observe करने के बाद देखेंगे कि co-domain के पल है या नहीं, जैसे मोधान होगे, f such that r to r, ये given है, i to r, fx बराबर cos x, सिद्धिकरों कि ये अच्छा दक नहीं, तो बस क्या करेंगे डोमेन तो r है, co-domain कितनी दी है r, तो range अब निकाल के देखेंगे, range अगर r होगी तो होगा, otherwise नहीं होगा, तो cos x की range क्या होती है, minus 1 स 1, ये तो आप जानते हैं, तो minus 1 स 1 इसके equal कभी नहीं हो पाएगा, तो इसका मतलब ये अच्छा दक नहीं, लिख देंगे, co-domain r not equal to range इसके equal कभी नहीं होगा, तो ये कभी भी आच्छा दक नहीं होगा, cos x की, ये कुछ फल्लों की ग्राफ है, log x का है, और log की कुछ वैलू भी आप है, आप लिख सकते हैं, कि log 0 की वैलू की अगर बात की जाए, तो बैसे तो define नहीं, लेकिन इसकी trending वैलू होती है, minus infinity और log 1 क value किसी भी base पर, base a पर हमेशा क्या होती है, 0, और negative point t का log नहीं लिया जाता है, देखिए, आप जो भी किर आप बने हैं दोनों, वो एक्स, पॉस्ट आप एक्स के लिए ही बनी है, ये डोमीन हमेशा पॉस्ट पॉस्ट होती है, और range दोनों की आर होती है, इनकी जिंक function भी दिखाएगा है, देखिए, धर ये दिया है, आपका ए गात x में जब a बड़ा होगा, ये case है, जब a छोटा होगा, जैसे ए गात x में ए बड़े वाला case हम लें, 2 की पावर x, 5 की पावर x, 10 की इनकी ग्राफ इस तर रहाएंगे, ये वाली ग्राफ, 2 की प गात x, एक बड़े 5 गात x बनाना होगा, दो बड़े 5 गात x बनाना होगा, तो आपका ए इस तरह बनेगा, ये हम इसा dx होगा, ये हम इसा ink Bay yapıyor, अब मॉडलसपंक्जन पर आते हैं, तो मॉडलसपंक्जन पर आते हैं, जोड़ा सा मॉडलसपंकी डेफिनिशन और इस तो ग्राफ में सबसे पहले हूँ मौट का ही ग्राफ देखते हैं और स्टेट लाइन की यह वाले आपको यूज़ को रहेंगे काफी तो मैं अभी अब बात कर रहा हूं सीधे सीधे की fx एक्वल टू ax प्लस b इस रूट के ग्राफ बनाने हैं यह linear function है इसी को हम y भी लिख सकते हैं हमें सा ax प्लस b तो यह आसान भी है बनाना कोई भी स्टेट लाइन ग्राफ बनाना हूँ आपको इन जनल इस तरह की भी स्टेट लाइन दी हो ax प्लस b y प्लस equal to 0 इस रूट का कोई भी ग्राफ बनाना हो यह एकदम यह आसान है आपको सीधे-सीधे यह पता करना है यह x और y axis को कहां कट करेगा x ब्राव 0 रखके y निकाल लेंगे और y ब्राव 0 रखके x निकाल लेंगे इसके बाद इन दौनों पॉइंट को बना कर इनको मिलाने वाली एक लाइन ड्रो कर देंगे दिखे-सी--सी-बम होंगे मान लीजे यह है और 0, –c upon Bubble बमान लीजे यह है, अब इन से जाने वाली इस्टेड लाइन इसतड़ी होगा, ऑज आए यह आएगी, आ यह लाइन बन जादी इस्टेड लाइन का ग्राव हमें साह बनाना असान है और आप इंटरसेट पता करके x y axis पर इसको सीधे मिला सकती है कुछ particular line होती है x equal to plus minus a और y equal to plus minus a रूट तो x equal to a line जो होती है x equal to a line आपकी इस तरह होगी और x equal to minus a line यहां होगी y equal to a ऐसे होगी और y equal to minus a नीचे होगी यह particular line से और origin से जाने वाली कोई वी line y equal to mx है तो वो आपकी इस तरह बनेगी y equal to mx और m positive है तो यह रहेगी m अगर negative है तो यह इस तरह बनेगी यह m negative का case है और यह m positive का case है तो y equal to minus 3x बनाना हो y equal to minus plus 3x बनाना हो यह बनाना हो और एक example लाओ ले लेते हैं minus 3x बनाना हो तो y equal to 3x origin से यह हो जाएगी इस तरहे तो माइनस 3x वाले line यह बनेगी इस तरहे आएगी इस तरहे आएगी अब यह नीम में अगर मॉड लगाना हो तो उसको भी समझ दीजी तो इसका सीधा तरीका है कि अगर हमाए fx से यह सभी के लिए valid होगा mod fx ठीचना तो सीधा सीधा x x के नीचे जो भी graph है x x के नीचे वाले part की part की x x के साब x x के साब x image लेकर मिटा देती इससा क्या मतलब यह तो यह हमें यह देखना है पहले हमें fx अगरा पना लेना है जैसे मैं आपको खेंच के दिखाता हूं mod x का है यह तो पहले मैं खेंच हूंगा y equal to x फिर mod x का तो y equal to x लाइन आप जानते हैं नीचे वाले को इसकी image आएगी यह पार्ट फिर मिटा जिया जाता है यह वाले और इसकी image x x को मेरा अर्मान कर इस तरह आएगी तो फाइनल mod x अगर आप होगा वो यह होगा यानि mod x अगर पूरे में लगा है तो x x के नीचे नहीं बनेगा graph पुरा-पुरा उपर रहेगा इसी तरह हमें खीचना है x-2 का mod तो पहले हम x-2 कीचेंगे x-2 लाइन इस तरह आएगी अभी मैं डाइट बना दे रहे हैं यह 2-0 से जाएगी और यह 0-2 से इसका अगर आप बनाना है तो यह वाला पाइट हट जाएगा और इसकी निवे जाएगी यह हो जाएगा आपका x-2 का mod यह बना अब आप इसकी domain सब कुछ बता सकते हैं बहुत असानी से देखके अगर देखा जाए तो यह वाला जीरो पर आपका ली नहीं होगा यह 2 पर नहीं होगा और यह सतत हमेशा है दोनों और बर्दमान रास्मान सब कुछ देख सकते हैं तो आज function में इतना ही है हमने basic lecture है इसकी शुरूबात की है अब देरे देरे अगले lecture में हमारी ग्राब को बढ़ेंगे और कुछ एक्जाम्पल और आईटी जेए की कुछ पुरानी questions लगाएंगे next time को झाल